Hello guys, welcome to our YouTube channel Golden Arc Academy. जैसा कि आप मुझे जानते हैं, मैं निशांत कुमार आप लोगों के लिए मैथमेटिक्स के अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट लेके आता हूं। पिछला वीडियो में हम लोगों ने ratio और proportion के कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट को सीखा था। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो हमारे डिस्क्रिप्शन में जाके उनका लिंक दिया है, आप उनसे जाके ज़रूर देखें ताकि आपको आने वाले सेशंस को समझने में आसानी हो। आज के इस वीडियो में हम लोग ratio and proportion का कुछ नए कॉन्सेप्ट को सीखेंगे और उन पे कुछ सवाल भी करेंगे। तो आइए चलते हैं आज के सेशन में। आइए चलते हैं पहले सवाल की तरफ। सवाल है, एक दुकानदार 30 रुपये प्रति किलोग्राम के चावल को 40 रुपये प्रति किलोग्राम के चावल के साथ किस अनुपात में मिलाए कि मिश्रण का मूल्य 33 रुपये प्रति किलोग्राम हो जाए। सवाल में दिया गया है, एक सस्ता चावल है और एक महंगा चावल है, दोनों को मिलाया गया है और एक औसत मूल्य निकाला गया है जो 33 है। आइए सवालों करते हैं। पहला कैटेगरी का चावल और ये दूसरे कैटेगरी का चावल, एक सस्ता चावल है और एक महंगा चावल है। पहले का मूल्य 30 रुपया प्रति केजी है और दूसरे का मूल्य 40 रुपया प्रति केजी है, और इन दोनों को हम मिलाए और एक औसत मूल्य है 33 रुपया प्रति किलोग्राम। तो हमें यह ज्ञात करना है कि किस अनुपात में सस्ता चावल और महंगा चावल दोनों को आपस में मिलाए कि हमें 33 रुपये प्रति किलोग्राम का रेट हासिल हो। तो आइए इसे एलिगेशन लगा के करते हैं। तो एलिगेशन में आप जानते हैं बड़े में से छोटा घटाना है, यानी डिफरेंस निकालना है हमें। 40 में से 33 घटाएंगे तो ये 7 आ गया, और 33 में से 30 को घटाया तो हमारे पास 3 आ गया। यानी कि पहले कैटेगरी का चावल यानी सस्ता चावल 7 ratio लेना है और महंगे चावल का 3 ratio लेना है, यानी 30 रुपया पर केजी वाले चावल और 40 रुपया पर केजी वाले चावल का ratio 7/3 यानी 7:3 ratio में हमें मिक्स करना होगा। यही हमारा आंसर है।
इस तरह के सवालों को एलिगेशन से हम आसानी से निकाल सकते हैं किस अनुपात में हमें मिक्स करना होगा। आइए चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, तीस प्रतिशत सांद्रता वाले अल्कोहल को पचास प्रतिशत सांद्रता वाले अल्कोहल में किस अनुपात में मिलाएं कि पैंतीस प्रतिशत सांद्रता वाला अल्कोहल प्राप्त हो। आइए इस सवाल को करते हैं। हमारे पास दो तरह का अल्कोहल दिया गया है। पहला तीस प्रतिशत सांद्रता है और दूसरे का पचास प्रतिशत सांद्रता है। पहला अल्कोहल और दूसरा अल्कोहल दोनों को मिक्स करना है और एक तीसरा अल्कोहल बनाना है जिसकी सांद्रता पैंतीस प्रतिशत हो। आइए इसे एलिगेशन लगाते हैं। पचास में पैंतीस को माइनस करेंगे तो हमारा पंद्रह आ गया और पैंतीस में तीस को माइनस करेंगे तो पाँच आ गया। यानी पंद्रह और पाँच, ये पाँच से एक बार में जाएगा और ये तीन जाएगा। यानी पहले और दूसरे सांद्रता वाले अल्कोहल को तीन अनुपात एक में मिलाएंगे तो हमारा ये पैंतीस प्रतिशत सांद्रता वाला अल्कोहल प्राप्त होगा। यानी हमारा आंसर पहला और दूसरा अल्कोहल का ratio तीन अनुपात एक आ गया। यही हमारा आंसर हो गया। इस तरह से हम इन सवालों को आसानी से कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, छत्तीस रुपया प्रति लीटर के दूध के साथ पानी किस अनुपात में मिलाएं कि मूल्य अट्ठाईस रुपया प्रति लीटर हो जाए। आइए सवाल को करते हैं। छत्तीस रुपया प्रति लीटर दूध का दाम है। दो चीज़ है, एक दूध और दूसरा पानी। दूध की कीमत हमें दी गई है छत्तीस रुपये और पानी की कीमत, इंडिया में तो पानी फ्री में मिलता है, तो ये जीरो रुपया हो गया। अब इन दोनों को किस अनुपात में मिलाएं कि दूध का मूल्य अट्ठाईस रुपया हो जाए। आइए इसे एलिगेशन लगाते हैं अनुपात निकालने के लिए। छत्तीस में से अट्ठाईस गया तो आठ हो गया और अट्ठाईस में जीरो गया तो ये अट्ठाईस। अब इसे कटाएंगे, तो हमारे पास RATIO आया सेवन इज टू टू, यानी दूध को हम सात भाग और पानी को दो भाग मिलाएंगे तो उसका औसत मूल्य अट्ठाईस रुपया आएगा। यानी मिल्क और वाटर का RATIO क्या आ गया, सात अनुपात दो। यही हमारा आंसर आ गया। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, शुद्ध दूध का मूल्य एक सौ आठ रुपया प्रति लीटर है। कुछ शुद्ध दूध में सोलह लीटर पानी मिलाया जाता है, जिससे मिश्रण का मूल्य नब्बे रुपया प्रति लीटर हो जाता है। तो बताइए कि शुरुआत में कितने लीटर दूध के साथ पानी को मिलाया गया था। तो आइए सवाल करते हैं। दो चीज हैं, दूध और पानी। तो दूध का मूल्य एक सौ आठ रुपया प्रति लीटर है और पानी का मूल्य, पानी का मूल्य हमने जीरो रुपया माना। पानी तो फ्री में मिलता है इसलिए हमने जीरो रुपया इसे माना। आगे दिया गया है कि मिश्रण का मूल्य नब्बे रुपया प्रति लीटर हो जाएगा जब हम दूध में पानी को मिलाते हैं। तो मिश्रण का मूल्य नब्बे रुपया प्रति लीटर हमें दिया गया है। तो नब्बे रुपया प्रति लीटर बनाने के लिए पानी और दूध को किस RATIO में मिक्स किया गया, इसे निकालने के लिए हम एलिगेशन लगाएंगे। एक सौ आठ में नब्बे को घटाया अठारह आया, नब्बे में जीरो को घटाया तो नाइन्टी आया, अठारह पंचे नब्बे, यानी दूध पाँच हिस्सा और पानी एक हिस्सा। सवाल में दिया गया है शुद्ध दूध में सोलह लीटर पानी मिलाया जाता है, यानी एक हिस्से की वैल्यू सोलह है तो पांच हिस्से की वैल्यू अस्सी लीटर, यानी शुरुआत में 80 लीटर दूध के साथ पानी को मिलाया गया था। अगला सवाल है, सोना पानी से 19 गुना भारी है तथा कॉपर से 9 गुना भारी है। दोनों धातुओं को किस अनुपात में मिलाया जाए कि मिश्रण पानी से 15 गुना भारी हो? आइए सवाल को करते हैं। दो धातु दिए गए हैं, पहला सोना और दूसरा कॉपर। सोना पानी से 19 गुना भारी है और कॉपर 9 गुना भारी है। दोनों को मिला करके एक मिश्रण बनाना है जो पानी से 15 गुना भारी होना चाहिए। तो आइए इस सवाल में एलिगेशन लगाते हैं। 19 में 15 को माइनस करिए तो 4 आया। 15 में 9 को माइनस करेंगे 6 आया। दो से दोनों को भाग दिए तो हमारे पास तीन अनुपात दो आया। यानी सोना और कॉपर को तीन अनुपात दो में हम मिलाएंगे तो वो पानी से 15 गुना भारी होगा, यानी हमारा आंसर तीन अनुपात दो होगा। इस तरह से हम एलिगेशन को यूज करके आसानी से इन सवालों को कर सकते हैं। आई होप आपको आज का कॉन्सेप्ट पसंद आया होगा और आप इस कॉन्सेप्ट पे काफ़ी सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। अगर आपको प्रश्नों को हल करने में किसी भी तरह की कठिनाई होती है तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम उन प्रश्नों का हल ज़रूर देंगे। अगर आपको आज का ये सेशन पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।